स्टूडेंस हम लोगों ने लस्ट का था सatif इनके बेड कि इतने हैं। ठीक है। आपके जो सुलेबस में हैं दो टॉपीक है। शिंगारणस और изб both शिंगार रस क्या होते है जब प्रेमी और प्रेमीका या नयक नैक का की मन में इस्थ्थित इस्थाई भाव। मतलब इस्थाई भाव क्या होते है रति या प्रेम से उत्पन आनंद को शिंगारस कहा जाता है ठीक है शिंगारस के दो भी होते है संयोग और वियोग शिंगारस जिस रशना में नायक नाइका के मिलन का वर्णन होता है वहां संयोग शिंगारस और जहां इनके बियोग या विरह का वनन होता है, वहाँ पर बियोग शंगारस होता है जैसे आपको एक्जामपल दिया है लता ओठ तब सकिन लखाई, स्यामल गौर किसोर सोहाई, देखी रूप लोचन ललचाने, हडशे जनुनिच निधी पहचाने यहाँ पर रती भाव का आश्रे जो है सीता, तोकि सीता के मन में प्रेम की भावना उत्पन होती है आलंबन राम, उद्धीपन लतामंड़, राम का मोहक रूप तथा नेत्रों का ललचाना आदी अनभाव है इसी तरह हमारा वीर्रस है, जब हम कोई भी कारी करने के लिए, युद्ध अथ्वा किसी कठिन कारी को करने के लिए हमारे हिर्दय में उस्ता नामक इस्थाई भाव जो पन होता है, उसे वीर्रस कहा चाता है जैसे विभाव, अनभाव और संचारी भाव के सयोग से, जो उस्ता नामक इस्थाई भाव है, इसी तरह वीर्रस के उत्पति होती है जैसे उठारण है, मैं सक्ति कहता हूं सके, सोकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी यो तुमें प्रस्तो सदा मानो मुझे यह अभिमन्यू का कथन है, जानते हैं कि अभिमन्यू महाभारत का एक पात्रता, यह अपने सार्थी के प्रति है और कौरो आलम बनें, क्योंकि कौरो के कारण ही महाभारत की घटना घटी थी अभिमन्यों आश्च रहे हैं क्योंकि अभिमन्यों के मन में भाउत्पन हुए हैं और इसी कारण यहाँ पर वेदरस की प्राती होती है क्लियर?